हेलो दोस्तों, trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज इस video में हम बात करने वाले हैं भेल के बारे में। तो आज इसमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी, लगभग छः परसेंट की तेज़ी हमने देखी और इसमें कल क्या तेज़ी हो सकती है सारा चीज़ें डिस्कस करेंगे और कितना डिलीवरी आज उठाया गया है और इसके आने वाले टारगेट क्या हो सकते हैं, सारे चीज़ें डिस्कस करेंगे इस video में। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार के और भी वीडियोस के लिए अभी आप इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए और हाँ दोस्तों video को एक लाइक भी कर दीजिए, मैं आपके लिए ऐसी video लाते रहूँगा। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं डिटेल्स में भेल के बारे में। दोस्तों आज है सात जुलाई 2021 और आज भेल का शेयर प्राइस चौंसठ रुपये पचहत्तर पैसे पे ओपन हुआ था। उसके बाद लो बनाया था तिरसठ रुपये नब्बे पैसे का। उसके बाद एक अच्छी तेज़ी बनाई और अड़सठ रुपये बीस पैसे तक का हमें तेज़ी देखने को मिला था। फाइनली सड़सठ रुपये पंचानवे पैसे पे क्लोजिंग हुआ था और अच्छी क्लोजिंग आज देखने को मिली और 5.43 परसेंट का इंट्राडे में हमें ग्रोथ आज देखने को मिला है। अगर मैं डिलीवरी परसेंटेज की बात करूं तो आज भी 19.1 परसेंट डिलीवरी उठाया गया है। उससे पहले 23 परसेंट, बाईस परसेंट, मतलब डिलीवरी परसेंटेज भी हमें एक अच्छा देखने को मिल रहा है। रिटर्न की बात करूं तो आज हमें अच्छा रिटर्न देखने को मिला है। भले ही यहाँ से वन मंथ पे जब इसका रिजल्ट आया था उस समय से गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन अब हमें अच्छा रिटर्न आज यहाँ पे देखने को मिला है। अब फिर से रिकवरी करते हुए नज़र आ रहा है। उसके बाद दोस्तों इसके सेल्स रिपोर्ट पे नज़र डालें तो जून 2020 के बाद लगातार इसके सेल्स में हमें जो है तेज़ी देखने को मिल रही है। अच्छा मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर हमें यहाँ पे लगातार ग्रोथ देखने को मिल रही है इसके सेल्स में, लेकिन इसके नेट प्रॉफिट में कहीं ना कहीं हमें लास्ट क्वार्टर में भी अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला था। तो अच्छे सेल्स के बाद भी यहाँ पे गिरावट हमें देखने को मिल रहा है। दोस्तों रीज़न क्या हो सकता है आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अब चलिए दोस्तों आज डिलीवरी परसेंटेज की बात करूं तो आज दोगुना 2.8 गुना ज़्यादा लोगों ने इसे डिलीवरी पे उठा के रखा है। मतलब ये जो होता है दोस्तों पिछले पाँच दिनों का जो एवरेज होता है डिलीवरी उठाने का, उसका जो है 2.8 गुना ज़्यादा डिलीवरी आज उठाते हुए नज़र आया है। तो ये एक अच्छी बड़ी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है यहाँ पे। और आज हायर ट्रेड क्वांटिटी भी देखने को मिला है, 2.7 गुना ज़्यादा आज ट्रेड क्वांटिटी देखने को मिला है। उसके बाद दोस्तों क्लोजिंग आज इस स्टॉक ने अपने लास्ट वीक का जो हाई था सड़सठ रुपये बीस पैसे, उसके ऊपर जाकर सड़सठ रुपये अस्सी पैसे पे एक अच्छा क्लोजिंग देखने को मिला है। अब दोस्तों ये स्टॉक एक अच्छा हाई बनाया था, 7955 का एक अच्छा हाई बनाया था। उसके बाद यहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिली थी। अब फिर से ये अभी अपने बावन वीक का जो हाई है चौदह रुप उससे चौदह दशमलव आठ परसेंट पीछे है। तो गिरावट की वजह वही है कि इसका जो रिज़ल्ट है वो निगेटिव आया था, इस वजह से हमें गिरावट देखने को मिली थी। चलिए दोस्तों, अब इसकी कंपेयर हम इनके वीकली जो है रिटर्न उसकी कंपैरिजन अगर मैं निफ्टी फिफ्टी से करता हूँ तो निफ्टी फिफ्टी ने वन वीक में दिया है वन परसेंट का रिटर्न और थ्री मंथ में दिया है सेवन पॉइंट टू परसेंट का रिटर्न। लेकिन इस स्टॉक ने वन वीक में दिया है five point three point four percent का रिटर्न, सॉरी, और यहाँ पे जो है थ्री मंथ में दिया है thirty five point six percent का रिटर्न। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं हमें जो है निफ्टी फिफ्टी को भी बीट करते हुए नज़र आ रहा है अब इसके रिटर्न्स पे। अब इसकी कंपैरिजन करता हूँ मैं इनके सेक्टर से, तो इनके सेक्टर में वन वीक में आया है जीरो दशमलव नौ परसेंट का रिटर्न, इस स्टॉक में थ्री पॉइंट फोर परसेंट का रिटर्न, थ्री मंथ में देखने को मिल रहा है यहाँ पे फाइव पॉइंट एट परसेंट, तो इसमें थर्टी फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट। तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक अपने सेक्टर को भी बीट करते हुए नज़र आ रहा है। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात दोस्तों, चौहत्तर दशमलव छः दो रुपये मतलब इसका बुक वैल्यू है और अभी ये स्टॉक आपको सड़सठ रुपये पचासी पैसे में मिल रहा है। तो यहाँ पे आपको कोई घाटा नहीं है। बुक वैल्यू वो वैल्यू होता है, अगर किसी वजह से कंपनी लिक्विडिटी हो जाती है तो पर शेयर का जो प्राइस होता है वो इसका जो बुक वैल्यू होता है। तो यहाँ पे एक अच्छी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है, अभी भी आपको सस्ती प्राइस में मिल रही है। दोस्तों प्रमोटर्स का होल्डिंग 63 परसेंट है, जो कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का है, वो भी बहुत अच्छा है और कोई प्रमोटर्स का होल्डिंग जो है गिरवी नहीं रखा है। उसके बाद अगर मैं चेक लिस्ट की बात करूं तो इंट्रिंसिक वैल्यू का डेटा अवेलेबल नहीं है, एफडी से अच्छा रिटर्न नहीं है, डिविडेंड भी अट्रैक्टिव नहीं देती कंपनी, एंट्री पॉइंट सही है, अभी भी आप इस पर एंट्री ले सकते हैं, कोई ओवरबॉट जोन नहीं है और यहाँ पे कोई रेड फ्लैग भी नहीं है। और कंपनी की जो प्रोबेबिलिटी होती है नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ में डिफ़ॉल्ट होने की वो नहीं है। क्वालिटी चेक यहाँ पे निगेटिव चीज़ हमें देखने को मिल रही है और ग्रोथ स्कोर यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। अब इस स्टॉक को 25 एनालिस्ट ने कवर किया है और उन्होंने जो अनुमानित प्राइस बताया है, अगर हाई रिटर्न देता है तो सत्तर रुपये छियालीस पैसे तक का जा सकता है और लगभग उसके करीब है। ये जनवरी 2022 का टारगेट है है लेकिन उससे पहले ये अचीव करते हुए हमें नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं एक, एक उम्मीद से भी ज़्यादा अच्छा यहाँ पे रिटर्न बोल सकते हैं हमें देखने को मिल रहा है। और दोस्तों बाकी सब चीज़ें ठीक है, लेकिन कंपनी का जो लास्ट रिजल्ट था वो हमें यहाँ पे जो है निगेटिव चीज़ें देखने को मिली है। अब कल क्या हो सकता है इसमें, अब इसमें डिलीवरी परसेंटेज अट्ठा उठाया जा रहा है, तो लोग डिलीवरी इसलिए उठाते हैं क्योंकि उसको उम्मीद रहता है कल या आने वाले समय में इसमें तेज़ी हो सकती है, इसीलिए हायर डिलीवरी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। मुझे लगता है अभी इसमें और भी तेज़ी हो सकती है। और इनका जो बावन वीक का हाई है सेवेंटी नाइन रुपये, वहाँ तक का लेवल हमें बहुत जल्दी इसमें देखने को मिल सकता है। लेकिन इसमें एक बड़ी तेज़ी जो होगी वो सेवेंटी नाइन के ऊपर क्लोजिंग होने पे ही होगी। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ फिर एक नए video के साथ। video अच्छा लगा तो video लाइक करके जाना। मैं मिलता हूँ आपसे फिर एक नए video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.